श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे बसंत पंचमी कब है, क्या पूजा विधि है, क्या उपाय हमें उपाय जरूर करने चाहिए बच्चों के भविष्य के लिए कि बच्चे आगे कैरियर उनका बहुत ही अच्छा बने। बस सभी चीज़ें बताऊंगी, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बाद में आप भूल जाते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बता देती हूँ कि जो बसंत पंचमी है उसकी पूजा आपको ज़रूर करनी चाहिए। चाहे आप छोटी ही पूजा रखें अपने घर में, ज़रूर रखनी चाहिए। किस तरह से पूजा करनी है ये बता देती हूँ। सबसे पहले कोई सी भी पूजा आप विशेष पूजा कर रहे हो, सबसे पहले उनकी चौकी अलग से लगानी चाहिए। नहीं मंदिर में ही आपने पूजा कर ली, चौकी पर विराजमान करें, एक कपड़ा बिछाएं, उस पर विराजमान करें अपने भगवान को, जिस किसी की भी आप पूजा कर रहे हैं। और जब हम सरस्वती माता की पूजा बता रही हूँ तो मैं उन्हीं की बात करूँगी। सबसे पहले उन्हें विराजमान करना है, या फ़ोटो भी ला सकते हैं बाज़ार से। इस दिन अगर आपके घर में नहीं है तो एक फ़ोटो ज़रूर रखनी चाहिए सरस्वती माता की, इससे बच्चों पर कृपा बरसती रहती है। तो वो वाली फ़ोटो रखिए आप। पीले रंग के फूल ज़रूर चढ़ाएं इस दिन, चाहे गेंदे के ले लें, चाहे जो वैसे आते हैं सरसों के, कोई से भी फूल हो, आपको पीले फूल ज़रूर चढ़ा रहे हैं। पीले रंग के कपड़े पहने इस दिन। और पीले चावल जो होते हैं, मीठे चावल बनते हैं, ताहरी टाइप बनते हैं, उसकी रेसिपी मैं बता दूंगी, अगर आप पूछना चाहेंगे तो वो ज़रूर बनानी है आपको। मीठे चावल का भोग ज़रूर लगता है। और इसके अलावा दोस्तों बस इतनी छोटी पूजा करनी है आपको। जो बच्चों की किताब कॉपी है उनको भी उस समय रखना चाहिए पूजा के स्थान पर। अगर आपके पति जो हैं वो पूजा वैसे जो मतलब ऑफिस टाइप का काम करते हैं तो उनकी जो लेखनी होती है, कलम होती है या मोबाइल वगैरह जो भी है, उसको भी उस समय पूजा के समय रखना चाहिए। बच्चों को ज़रूर पूजा की आदत डालनी चाहिए, बच्चों के से ज़रूर करानी है आपको इस दिन पूजा। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया है कि मतलब बच्चा अकलाता है या कोई भी परेशानी है या बच्चा एग्ज़ाम देने जा रहा है तो उसको क्या उपाय करना है, उस वीडियो को आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं कि एग्ज़ाम से पहले जो फाइनल के एग्ज़ाम आएंगे उससे पहले क्या बच्चों को उपाय करना है। दोस्तों जान लेते हैं कि और क्या करना है आपको उपाय। दोस्तों, जो मोर पंखी का पौधा होता है, जैसे कि आपने वीडियो में भी अभी देखा होगा, मोर पंखी का पौधा घर में लाना बेहद शुभ होता है। जब आप पूजा कर रहे हो मोर पंखी का, उस दिन जरूर खरीदें, सरस्वती माता की कृपा आपके घर में बरसेगी। तो उस दिन मोर पंखी का पौधा खरीदें और पूजा के स्थान पर थोड़ी देर रखना है। जो फूल आपने चढ़ाए हैं उसको अगले दिन जो फूल है उनको अपने बच्चों की जिस किसी भी सब्जेक्ट में वीक लग रहा है उन फूलों को उस किताब में रखनी है बीच में, और इस तरह से रखे रहने देना है। बच्चों को समझा देना है कि इसमें से किताब में से किताब में से फूल गायब नहीं होने चाहिए। तो वो रखे रखिए, आप देखेंगे उस सब्जेक्ट में बच्चा कितनी जल्दी तरक्की करता है, उस सब्जेक्ट में कितनी जल्दी उसको फ़ायदा होता है। और जो मोर पंखी का पौधा है उसके जो पंख होते हैं वो भी आप किताब में रख सकते हैं पूजा के बाद।
और उस दिन आपको, लेकिन उस दिन तोड़ना नहीं है आपको मोरपंखी का पौधा, अगले दिन ही ये उपाय करना है, फूल का भी और उसका भी। और जो मैंने दूसरी वीडियो डाली है वो ज़रूर देखिएगा किस तरह से आपको बच्चों की जो एग्ज़ाम अच्छा जाए उसके लिए क्या करना है। इस दिन दोस्तों घर में मोर का पंख लाना भी बेहद शुभ होता है। अगर आपका बच्चा ध्यान नहीं लगाता है पढ़ाई में तो उसकी टेबल पे एक मोर का पंख ज़रूर रखें और ग्लोब जो होता है वो ज़रूर रखें, उस पर बच्चे से कहें कि उस पर ध्यान केंद्रित करें, उससे भी उसकी जो मेमोरी पावर है वो बहुत जल्दी बढ़ती है। सरस्वती माता की तस्वीर लगाएं अपने घर में, इससे उस पर हमेशा आशीर्वाद बना रहेगा। बस इतना ही दोस्तों, वीडियो उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और चौदह फरवरी को हमारी बसंत पंचमी मनाई जाएगी। वीडियो उपयोगी लगे तो लाइक।